प्रधानमंतरी नरेंदर मोदी ने अपने संसदिय श्यत वारानसी के दोरे पर किया 28 किलोमेटर लंबा रोडशो काशिय विश्वनात मंदिर में किये दर्शन काशिय विश्वनात मंदिर से दर्शन कर बाहर निकले पीएम ने तरिशूल उठाकर शधालों का अभी डंदन किया तरिशूल के साथ पीएम मोदी ने किया जीत का शंकनाद ट्रस्ट की तरफ से पीएम मोदी को दिया गया था तरिशूल वारानसी के मुस्लिम बोले अब जब मोदी उमीदबार होंगे तब होगी चीत वारानसी के मुस्लिमों ने की पियम मोदी से अपील का की जब तक चुनाओ लड़े वारानसी से ही लड़े और हमेशा प्रधान मंत्री बने अज प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का आजमगर दोड़ा 42,000 करोड की विकास यूज़नाओं का करेंगे उदखाटन और शिलान नियास एक जनसबा को सम्बोदित करेंगे प्रधानमंत्री देश भर में 15 हवाई अड़ो के ने टर्मिनल भवनों का करेंगे उधगाटन और शिलानियास लखनो और राची में लाइट हाउस प्रोजेक्स का करेंगे उधगाटन उत्रप्रदेश में रेल और सड़क बुनियादी धांचे को मजबूत करने के लिए 27,000 करोड से अधिक की परियुजनों का होगा शुवारम प्रधानमंत्री मोधी देंगे सौगाट प्रधानमंत्री प्रयागराज जौनपुर इटावा को भी देंगे सौगाट काई सीवेच उपचार सेयंत्रों और दूसरी परियुजनों का भी करेंगे उधगाटन और लोकार पर 36 गर में महतारी बंदना योजना के तैयरत पहले किस्ट जारी की जाएगी प्रधानमंत्री व्रियो कांफरेंसिंग के जरिय देंगे सौगाट MPK कट्टी में मुसलिम धर्म गुरों और जार्यानों के बीच प्रधानमंत्री मोधी ने प्रातना की हजरत इत्र शहादत्ता पीर बाबा चिश्टी की पवितर स्थरी पर चड़ाई चादर मुसलिम धर्म गुरों ने 2024 में PM मोधी की जीत और सलामती के लिए विशेश प्रातना का आयोजन किया Indian Minority Foundation ने शुकरान मोधी कारेकरम आयोजन किया धर्म गुरु में PM मोधी की लंबे जीवन और सफलता की कामना की PM के अतिहासिक जीत और देश के साथ लेकर चलने की दुआ की सिलिगुरी राधिकापुर ट्रेन को PM मोधी ने दिखाई हरीजन्डी सिलिगुरी में कई परुजनाओं की रखी आधार शिला PM मोधी ने ममता सरकार पर निशाना साधा दलित आदिवासी और महिला विरूधी बताया असम के जोरहाट से PM ने 17,500 करोड की प्रजेक्स की दी सोगात कहा कि इन प्रोजेक्स की वज़े से असम में विकास की गती और तेज होगी PM मोधी बोले नौर्टीस्ट ने मोधी की गारेंटी को पूरा होते देखा है पूरा नौर्टीस्ट कहा रहा है अब की बार 400 के पार काजिरंगा नैशनल पार्क में भ्रवन के अबाद प्रधान मंतरी मोधी ने महिला वन रक्षकों की टीम वन दुर्गा से भी बातचीत की PM मोधी का अरुनाचल दौरा इटानगर से 55,600 करोड की परिजनों की सौगात दी PM मोधी ने सेला टेनल का उधाटन किया 10 किलमेटर लंबे तवांग से जीन सीमा तक दूरी अपकम जाएगी PM मोधी बोले नौर्टीस्ट के विकास के लिए हमारा विजन आस्था लक्षमी का है ट्रेड और टूरिजम की मजबूत कड़ी बनेगा नौर्टीस्ट इटानेगर से PM ने विपक्ष पर निशाना शाधा का कि आपके बच्चे किस हाल में हैं इसकी परवा इंडी अलाइंस ने ना कभी किये और ना कभी करेंगे लोकसबा चुनाओ से पहले एलक्षन कमिशनर अरुन गोयल ने इस्तीफा दिया विवादों में रही थी नियुकती दोहजार सताइस थकता अरुन गोयल का कारेकाल निर्माचर आयोक में पहले से ही चुनाओ आयोक का एक पत्था खाली अरुन गोयल के इस्तीफ़े के बाद अब किबल मुखे चुनाओ आयोक तर राजिव कुमार ही बच्चे हैं जिनके कंधों पर आई चुनाओ विवस्ता की जिम्यदारी होगी चुनाओ आयोक तरुन गोयल के इस्तीफ़े पर कॉंग्रिस ने सरकार को घेरा सोचल मीडिया पर लिखा चुनाओ आयोक या फी चुनाओ चुक केसी वेनुकॉपाल ने कहा कि लोकसवा चुनाओं के ठीक पहले चुनाओं आयोग तरुन गोएल का इस्तीफा देना हरान करने वाला है पूचा चुनाओं आयोग में क्या हो रहा है बीजेपी मुख्याले में बीजेपी के इंदर चुनाव समिती की बैटक आज शाम को साथ बजे होगी बैटक लोगसवा के लिए उम्मिद्वारों के नाम होंगे तैय पीएम मोधी ग्रह मंत्री पार्टी अधिक जेपी नड़ा मौझूद रहेंगे C.M. जोगी आदितनाथ आज आज आजमगर कुशीनगर और देवरिया में करेंगे जनसवा देवरिया में 689 करोड की 673 प्रयूजनाओं का लोकारपन शिलान नियास होगा सीम योगी कुशी नगर में कई विकास प्रेजनाओं की सौगात देंगे 435 करोड से महात्मा बुद कुशी एवंग प्रादूगी की विश्मधाले का करेंगे शिलानियास ममता बैनर जी आज कुलकाता के ब्रिगेट पेरेट ग्राउन में करेंगी बड़ी रैली माना जारा है कि इस रैली में ममता अपनी पार्टी के सबी बैयालिस उमिद्वारों के नामों को एक साथ घोशना कर सकती है शुमिंद वदिकारी आज एक जनसवा को करेंगे समोधित अदालत का निर्देश रैली में ऐसा कुछ नहीं कहा जाना चाहिए जिससे शौंदरश खाली के पास के इलाके में कानून रवस्ता खराब हो बंगाल में ममता सरकार ने पहली बार राम नमवी में पर चुट्टी का एलान किया सरकार की तरफ से आई जिकुष से शांती से राम नमवी का जुलूस निकालने की अपील की गई है शाजा शेक को आज किया जाएगा कोट में पेश है बशिरहाट के कोट में किया जाएगा पेश शौंदरश काली हिंसा का मुख्य आरुपी शाजा का नेटवर्क सक्रिय है लोगों को धमकार आ है बीज़पी नेता दिले भुश का आरो शरत पवार ने पूने के भोर विधानसवाज शेतर में महाविकास अगाडी की रैली को किया सम्मोधित अपचारिक रूप से अपनी पार्टी की तरफ से सुप्री असुले को 12.30 से पार्टी उमिद्वार भुशित भी किया रैली को सम्मोधित करते हुए बोले शरत पवार देश को बाटने की सोच रखने वालों को जब तक हराएंगे नहीं तब तक रुकेंगे नहीं अर्विन केश जीवाल ने महिलाओ से की आपको गोड़ देने की अपील बोले अगर आपका पती मोधी मोधी करे तो उसे रात को खाना मत देना अमादमी पार्टी ने दिल्ली के सिविक सेंटर में आउजित किया महिला सम्मान समारों लोक सबाचुनाओं अभियान की शुरुआत की मदबरदेश के सियम महन यादब ने गुरुगराम में एक कारेकरम को किया सम्मोधित का कि पाकिस्तान के माप में दम नहीं की अब हरत की तरफ देखे शबू बॉर्डर पर बैठे किसानों के समर्थन में आज पंजाब में किसान रेल रुको अंदुलन करेंगे चार घंटे के लिए देजबर में रेल लुको अंदुलन का हवान ग्रेमंत्री अमिश्या ने पट्टा में अती पिछ्रा महा सम्मिलेन में सम्मोधित किया का कि कॉंग्रिस और आजड़ी आपके बच्चों का भला नहीं कर सकती ग्रेमंत्री अमिश्या ने बिहार की जनता पर जताया भरोसा का कि इस बार लोकसवा की सभी 40 सीटे जीतेंगे अमिश्या ने लालो यादब पर साधा निशाना का कि गरीबों की जमीन कबजा करने वाले नेताओं को अब छोड़ा नहीं जाएगा कारवाई के लिए जल्द बनेगी कमिटी अमिश्या ने बिहार के भूमाफियाओं को चताया का कि डबल एंजिन की सरकारे उल्टा लड़का कर सीधा कर देगी चतिस गड़ के रायपूर में किसान महाकुम का आयोजन केंद्रे मंतरी राजनात सिंग बोले 25 करोड लोग गरीबी से बाहर आ चुके है राजना सिंग ने जनता से की अपील का कि तीसरी बार बीजेपी सरकार बनाए हिंदुस्तान में कोई भी गरीब नहीं रहेगा अंडरपरदेश में बीजेपी टीडीपी और जनसेना पार्टी मिलकर लड़ेगी लोग सबा और विधान सबा का चुनाओ एक दो दिन में होगा सीर्क बटवारा अंडरपरदेश के चुनाओ प्रचार में जुटी बीजेपी शिवरा सिंग चुहार ने लोड ने दिवार लिखन अभ्यान से शुरुआत की अंडरपरदेश में पिछले पांस साल में माफियाओं का बोलवाला रहा प्रदेश का विकास नहीं हुआ टीटीपी परवक्ता प्रेम कुमार जैन का बयान DMK और कॉंग्रेस के बीच सीट शेरिंग का फॉर्मूला तै तमिलनाड़ों की नो लोगसवा सीट पर लड़ेगी कॉंग्रेस DMK ने पुर्दू चेरी की एकलोती लोगसवा सीट कॉंग्रेस के लिए छोड़ी कॉंग्रेस मासचिप केसी विने कुपाल ने दी जान का रही जनाओं से पहले MP में कॉंग्रेस को लगा जटका सुरेश पचोरी और संजय शुकला बीजेपी में शामिल MP के मुखे मंतरी मोहन यादब बोले आगे आगे राहूल गांधी जा रहे हैं पीचे-पीचे कॉंग्रेस साफ हो रही है मायूती में सीट शेरिंग पर 80% मामले सुलजे सिर्फ 20% पर चर्चा बागी जिप्टी से व्देबंदर फर्ट नविस कवयार बिहार में बीजेपी ने सीट शेरिंग की कवायत तेस की जीतना माची के बेटे संतोष से मिले केंदरे मंतरी नित्याननद राए केंदर मेंथरे अनुराग ठाकुर ने हिमाचल प्रदेश की कॉंग्रिस सरकार पर बोला हमला का कि कॉंग्रिस ने जंता को ठगने का काम किया जंता सिक्क किये एक भी बादे को पूरा नहीं किया राउल गांदी का बीजेपी पर आ रहा हो पादिवासियों को अधिकार नहीं देना चाहती है बीजेपी लोकसमा चुनाओ अकेले लड़ेगी बीएसपी मायवती ने किया एलान का कि बीएसपी की ताकत देख विरोधी बेचायन अपना दल की नेता अनुक्रिया पटेल की सुरक्षा काटिगरी को किया आगया अपग्रेट अब जेट काटिगरी की सुरक्षा मिले एसपी चीफ अकले श्यादव ने दिया नया नारा असी हराओ MSP लाओ का कि यूपी की जनता स्वागत और विदाई दोनों अच्छे तरह से करती है ओडिसा बीजेपी के डेलिगेशन ने मुख्य निर्वाचन अधिकारी से मुलाकाती निश्पक्ष चुनाओ कराने की मांग की जारखन से बीजेपी ने प्रदीव वर्मा को बनाया राजसवा उमीदबार प्रदीव वर्मा ने सिर्श नेतित्व कज़ताया आभार चंडिगर की दो पारशद वापस आमादवी पार्टी में लौटी आपके तीन पारशद बीजेपी में हुए तेशामिल हिमाचल के सिम सुगविंदर सिंग सुखु का दावा हमारी सरकार पांस साल चलेगी ये आमादवी पार्टी की सरकार है टनकपूर दहरादून ट्रेन की शुरुआतं सीम धामी ने टनकपूर रेलवे स्टेशन से हड़ी जन ने दिखा कर रवाणा किया सीम पुषकर सिंग धामी ने ट्रेन से की यात्रा ट्रेन की सौगात को लेकर पीे म मोदी और रेल मंत्री को दिया धन्यवाद कहां कि पीए मोधी ने रेलवे को एक नया स्वरूप और सुरक्षा दी पटना में लालू यादव के करीबी सुवाश यादव के ठिकाने पर एडी की रेड अवेद खनन के मामले में चापे मारी आरज़ेडी नेताओं के याँ चापे मारी पर बोले प्रवक्ता रिश्ची मिश्व बीजेपी को अपनी कारे करताओं पर नहीं जाच एजेंसियों पर है भरोसा तबिलाडों में कई जिगों पर अवेद रेत खननन के मामले में अक्शन लॉट्रे कियेंगे सैंटियागो मार्टीन के दामात के ठिकाने पर च्छापे मारी हुई दिल्ली विधान सबा में सीम केजडिवाल का बयान दस साल में हमने विकास का और बीजेपी ने विनाश का मॉडल अपनाया दिल्ली सरकार ने बिजली सबसेडी की फाइल एलजी को भेजी साथ मार्च को दिल्ली कैबरेट के पास किया गया था बिजली सबसेडी का प्रस्ताव सीम योगी ने गोरकपुर में एंसीसी ट्रेनिंग अकाड़िमी की नीव रखी का की प्रदेश की 56% से अधिकाबादी काम का जी जानपूर में बोले सीम योगी एक बक्त था कि जब शैश्री राम कहने पर लाठी चार्ज होता था पुरी दुनिया योध्या जाना चाहती है जारकन के सीम चमपाई सोरेन का सिक्षा विभाग को आदे जनजाती और शेत्री भाशाओं में कक्षा के एक से लेके पांच तक जल्द पढ़ाई शुरू करें हिमाचल में बायू सिर्य ने चलाया ऑपरेशनल लाहौल के स्तिरिंगरी हली पैट से येर लिफ्ट किये गए मरीज इवफाल से मयान मार के रिफ्यूजियों को वापस भेजा गया पिछले दो दिनों में 30 रिफ्यूजियों को डिपोर्ट किया गया दिली के सेलंपूर में हतियारबंध हमलावरों ने की फाइरिंग दो लड़ाकों की लगी गोली एक की हुई मौत दूसरे को अस्पाताल में भरती किया गया पुलिस के मताबिक रात करीब पॉने 9 बजी हुई घटना पुलिस मौके पर पहुंच के रब जाच कर रही है चेकिंग के दोरान पुलिस के रोकने पर बाइक सवार बदमाशों ने फाइरिंग की थी पुलिस की जवावी कारवाई में तीन बदमाशों को लगी गोली बदमाशों को अस्पताल में भरती किया गया बाइक पसवार होकर जा रहे थे तीनों बदमाश, पुलिस के मताबिक दो बदमाशों का रहा है आपराधिक रिकॉर्ड, पुलिस ने बदमाशों के पास से दो पिस्टिल भी बरामत किये बुज़ात के सुरत में फेक लूट के मामले का भंडा फोर हुआ, पुलिस ने मास्टर माइंड सहीद तीन लोगों को किया गिरफदार आठ करोर की लूट की बनाए गए थी फर्जी कहानी कंपनी का कैश ले जा रहा कैशियर ही निकला, मास्टर माइंड पुलिस के सामने फर्जी कहानी बना कर दर्च कराई थी शिकायत, पुलिस की जाच में कैशियर निकला डूट का सूत्रधार कैशियर ने पैसे जमा कराने के दौरान लूट की बारदात की बनाई थी जूटी कहानी कैशियर के मुताविक इंकम टेक्स अधिकारी बनकर बदमाचों ने लूट पार्ट की थी यूपी के अमेटकर नगर में अनियंतरित होकर डबल डिकर बस फल्टी हासे में एक शक्स की हुई मौत दो दर्जन से अधिक यात्री घायल हुए माराश्टे के कुलापुर में पटाका फैक्टरी में लगी भीशन आग फायर विगेट की टीम ने कड़ी मश्रक्त के बाद आग पर काबू पाया फैक्टि में आँग लगते ही होने लगे धमाके आसपास के लाके में दाश्रत का माहौल हासे में किसी के जान को नुकसा नहीं पुलिस हासे के जाश पे जूटी इंदर लोग पहुंचा जम्ने तूल्मा हिंद का डेलिगेशन जमा मस्जित के इमाम से की बाद तो पुलिस वाले के खिलाव कोड जाने की बात गही AIMM चीफ असदूदे नोवेसी ने नमाजियों से बस लुकी का मामला उठाया का कि इसलाम के खिलाव नफरत अब आम हो गई है Women's Premier League में आज दिली कैपिटल्स और रॉयल चैलेंजस बैंगलूरू के बीच होगी टकर दिली में होगी टकर शाम को साड़े साथ बज़े शुरूओगा मैच Women's Premier League में मुंबई ने गुजडाद को साथ विकेट से हराया पॉइंट स्टेविल में टॉप पर पहुँची नमशाला टेस्ट में भारत ने इंगलैंड को पारी और चौसर टंड से हराया पांच मैचों की टेस्स सिरीज पर किया चार एक से कबजा चेक रिपबलिक की किस्टीना इसकोवा की सिर्थ सजा Miss World 2024 का ताज 117 देशों की प्रतियोगियों को मात देकर खिताब जीता Miss World की जूरी में शामिल इंडिया टीवी के चेर्मेन और एडिटर इंचिफ रजर शर्मा ने कहा कि सिनी शेटी ने टॉप फोर में नहीं आने से निराशा हुई है लेकिन चेक रिपबिलिक की जो प्रतियोगी Miss World बनी है वो डिजर्व करती थी